देखिक थाना श्वेतर की शंकरगर पहारी के पास इस्तित नारा पेट्रल पंप पर बाइक सवार अग्याद बदमाशों ने लूट की घटना को अंजाम दिया है तीन बदमाश मुह पर गंचा बांध कर रात करेब 12.15 मीट पर पेट्रल पंप पहुचे और दो करमचारों के साथ मार्पिट कर गल्ले में रखे पैसे निकाल लिया और फरार होगा करीब 15 से 20 हजार लूटने की बाद सामना आई है पेट्रल पंप करमचारी रोहित ठाकों ने बताया कि तीन बदमाश गंचे से मुह बांध कर बाइक साय थे जबकि एक बदमाश बाइक पार और दो बदमाशों ने आफिस के अंदर आकर लोट की घटना को अंजाम दिया उन्होंने मारपिट भी की दोनों बदमाशों के हाथ में रिवॉल्वर भी थी पूरी घटना CCTV केमरे में कैद हुई है घटना को 5-10 मुनीट में अंजाम देने के बाद बदमाश राजुदा की तरफ फरार हो गए इसके बाद करमचारों ने पेट्रिल पंस अंचालकों को सुचना दी वहीं बारदात की सुचना के बाद CSP विवेक सियंच चौहान मोके पर पहुचे और CSP विवेक सियंच चौहान ने बताया कि CCTV फूटेज देखे जा रहा है जिसे कुछ आहम सुराग मिले हैं बदमाशों के जाने के रास्ते को भी ट्रेस किया जा रहा है जल्दी आरोपियों को गिरफतार कर लिया जाएगा किलेर हुए हैं हम उसके काम कर रहा है तो जल्दी ही हम आरोपियों को गड़ लिए हैं वोन आये हम अंदर बेठे थे उन्हों में से एक पीछे से उतर गया है उन्होंने रिवालवर आड़ा ही देवास पेरोचिफ अभिशेक सोनी की एरपोर्ट